दोस्तों अगर कोई आपको ये बता दे कि WhatsApp जो है आपका एप्लीकेशन ये दस जी बी का डेटा अकेला, मतलब दस जी बी का storage अकेला WhatsApp ही यूज़ कर लेता है, तो क्या आप उस पर यकीन करोगे? लेकिन मुझे ये किसी ने बताया नहीं, मैंने खुद देखा कि मेरा जो WhatsApp है nine point three G B का जो है डेटा मतलब यूज़ कर रहा है, storage जो है यूज़ कर रहा है nine point three G B, एक अकेला WhatsApp, मतलब एक single application nine point three G B का जब storage use करेगा तो मतलब कैसा लगेगा, है ना। मैं खुद शौक था उस चीज़ को देखकर। हमने जो है फटाफट जो है अपना storage जो है फ्री किया, nine point three G B से लेकर जो है four point eight G B तक लेकर आए, है ना। इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है हटा हटा के जो है हम four point eight G B तक लेकर आए। तो क्या आप जानते हो आपका WhatsApp जो है कितना, जानना चाहते हो आपका WhatsApp अपना कितना storage यूज़ कर रहा है, मतलब कहाँ से आप पर्टिकुलर ग्रुप के पर्टिकुलर जो है चैट्स देखकर जो है इंडिविजुअल बड़ी ही आसानी से जो है जो है डिलीट कर सकते हो, है ना, बड़े ही आसानी से। एक अच्छी सी setting हमने आपको बताई है, WhatsApp में ही वो setting अवेलेबल होती है, तो वो setting हमने आज की वीडियो में आपको बताई है। और WhatsApp की दो जो है अपडेट्स बताई है जो काफ़ी अच्छी अपडेट्स है। आप लोगों को वो अपडेट्स देखकर भी मतलब मज़ा आ जाएगा। एक update देखकर मज़ा आ जाएगा और एक update देखकर पता नहीं आप कैसा फील करोगे, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो ये तीन चीज़ें हमने आज की वीडियो में बताई है। एक तो एक setting है जो मतलब हम खुद देखकर मतलब शॉक्ड हो गए, इतना WhatsApp हमारा डेटा storage जो है कैसे यूज़ कर पाता है। तो आप लोग भी अगर जानना चाहते हो WhatsApp का क्या पंगा है ये storage वाला, तो ज़रूर वीडियो को पूरा देखना। दो update एंड में मैंने बताई है, तो उन दो अपडेट्स के बारे में भी जानना। टेलीग्राम WhatsApp group आप लोगों के लिए अबाउट पेज में आप लोग जाके वहाँ पर जुड़ सकते हो। दोस्तों वीडियो को लाइक करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लाइक अगर करोगे आप तो वीडियो रिकमेंड होगी, और शेयर करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। शेयर करोगे तो जानकारी सब तक पहुँचेगी। तो वीडियो रिकमेंड करवाने के लिए और वीडियो को सब तक पहुँचाने के लिए लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं हूँ आपका दोस्त जीतू राज। यार मतलब ये तो एक डायलॉग बन गया। चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को।
चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों WhatsApp की ये setting देखने के लिए हमें जो है WhatsApp में चलना होगा, है ना। WhatsApp में चलेंगे हम लोग।
S ten launcher. WhatsApp. WhatsApp. Search.
अब WhatsApp में आने के बाद हम लोग जो है मोर ऑप्शन में जाके setting में चलेंगे।
More option. Pop up.
Payments. Settings. Settings. Navigate up.
Setting में आने के बाद हमें storage में जाना है,
Storage and data. Network usage. Auto download.
है ना, storage and data, इसमें चलेंगे हम लोग।
Storage and data. Navigate up.
अब हम ये देखेंगे कि WhatsApp हमारा storage कितना यूज़ कर रहा है।
Storage and data. Manage storage. four point eight G B.
देखिए यहाँ पर जो है manage storage four point eight G B है ना, ये आधा मैंने जो है वीडियो बनाने से पहले डिलीट किया, मतलब लगभग nine point two G B या थ्री जी बी की समथिंग था, है ना।
Manage storage. four point eight G B.
मतलब यार मैं शॉक्ड हो गया, मतलब मेरा अकेला WhatsApp ten G B का डेटा ले रहा है, तो मतलब बाकी के एप्लीकेशंस क्या लेगी, है ना। तो मैंने बोला वीडियो में बनाने के लिए इतनी तो आवश्यकता नहीं है, पहले जो है इसको जो है खाली करते हैं, क्योंकि वो नाइन जी बी जो है एक अकेले WhatsApp में मुझे दिख रहा था, तो देखने में बड़ा मतलब अजीब सा मुझे फील हो रहा था। मैं खुद शॉक भी हो गया था कि WhatsApp एक अकेला नाइन जी बी का डेटा मेरे फ़ोन में ले रहा है, तो मतलब अगर मेरे फ़ोन में ले रहा है तो बाकी के फ़ोन में कितना लेता होगा, मतलब क्या ये WhatsApp सिर्फ एक अकेला मतलब इतना storage. तो अब जो है ना यहाँ पर हम ये जो storage है इसको फ्री करेंगे यार, मतलब सिक्स फोर जी बी का फाइव जी बी का लगभग जो है ये storage है। अब हम इसको यहाँ से फ्री करेंगे, लेकिन यहाँ पर सबसे पहले जो है आपको देखना क्या क्या, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो आपकी डिलीट ना हो जाए। तो यहाँ पे पर्टिकुलर ग्रुप्स के नाम आपको दिखाई देंगे, है ना। हम लोग ये जो हमें बता रहा है four point eight G B इसमें चलेंगे।
Manage storage. Navigate up.
अब हमारे सामने जो है ना सारे ग्रुप्स ओपन हो गए।
four point eight G B. four point forwarded many times. twenty review and delete items.
Review and delete item, है ना, ये हमें जो है यहाँ पर हेडिंग दिखा रहा है,
Forwarded many times. twenty-four point two M B. Video. Video. Document. Larger than five M B. Chats.
ठीक है। अब यहाँ पर जो है चैट्स है, चैट्स का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
Search. V I Tech World. Tech Assistant for Blind three, one point six G B.
ये देखिए one point six G B का जो डेटा है tech assistant for blind three वाले ग्रुप में ही है।
Tech Assistant Tech Assistant for Blind two, eight hundred four point eight M B.
ये देखिए eight hundred four point eight M B जो है ये वाले ग्रुप में है।
Tech Info, Tech Assistant for Blind two, eight hundred four point eight M B.
मतलब सारे जो जो ग्रुप्स है आपको वन बाय वन दिखाई देंगे। तो जिस ग्रुप में आपकी इंपॉर्टेंट चैट होती है उस ग्रुप को छोड़ देना है, बाकी के जो ग्रुप्स है सारे हटा देने हैं। मतलब ग्रुप रहेंगे, ग्रुप नहीं जाएंगे, उसके अंदर का जो डेटा मेटा है वो सारा डिलीट हो जाएगा। कैसे होगा, जैसे एग्जांपल के तौर पे अभी हम आ, कोई ग्रुप ले लेते हैं।
Tech In, Computer, Blind Mo, Computer Android Tech, three hundred forty-nine point three M B.
ये देखिए यहाँ पर three hundred forty nine point three M B है, इस पर हम लोग चलेंगे।
WhatsApp. Computer Android. Storage usage back button.
अब इसमें जो है इसमें जो है ना जो डेटा आपका है, मतलब तीन सौ फोर्टी नाइन मतलब three forty nine M B जो है डेटा है, वो जो डेटा है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए
Computer selected. Computer Android three hundred. Sort. Size. Heading. Size. Not checked. Select all. Select all.
select Select all का बटन आ रहा है इसमें।
One item selected. three hundred seventy-four items selected. Checked.
ठीक है, three hundred seventy four item जो है यहाँ पर सिलेक्ट हो गए। अब यहाँ पे ये जो
Start recording. three zero stop. WhatsApp. Delete.
Delete button आ रहा है बॉटम राइट कॉर्नर में, है ना, आप उसको जो है सिंपल डिलीट कर सकते हो। डिलीट पे क्लिक करेंगे, उसके अंदर का जो डेटा है वो डिलीट हो जाएगा।
Delete items on top. Start. Not checked. Delete any copies. Delete any copies.
अब यहाँ पर एक और ऑप्शन आ रहा है डिलीट एनी कॉपी का, है ना। इसका मतलब क्या है देखिए,
To free up storage, delete any copies of these items from your WhatsApp media. Deleted items may still be saved on your device.
अब ये जो है आपका जो डेटा यहाँ से डिलीट होने वाला है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपके इस ग्रुप में किसी ने ऑडियो लैब का ए पी के भेजा है, है ना, और अगर किसी और ग्रुप में भी ऑडियो लैब का ए पी के यहाँ से वहाँ फॉरवर्ड हुआ है तो वहाँ भी वो ऑब्वियसली जो है डेटा अगर हम डाउनलोड करते हैं तो वो डाउनलोड हो जाता है। या फिर कोई फाइल है जो यहाँ भी और वहाँ भी सेम है, सेम भेजी है किसी ने भी, है ना, और वो डाउनलोड हो गई है आपके स्टोरेज में, तो ये क्या करेगा, जो सेम फाइल है सारे की सारी डिलीट कर देगा,
Not checked. Delete any copies.
है ना।
Cancel. Delete. Delete.
अभी फिलहाल हम इसको not check ही रखेंगे, है ना, तो आप लोग जो है इसको डिलीट कर सकते हो।
WhatsApp. Delete. Deleting items on top. Start recording on bottom.
अब यहाँ पर जो है ये सारा जो डेटा है हमारा डिलीट हो जाएगा। तो ये अभी मैंने आपको तीन सौ एम बी सिर्फ फ्री करके बताया है ना।
WhatsApp. Navigate up.
अब यहाँ पे देखिए four point eight G B था, अब देखते हैं कितना हो जाता है।
Storage usage back button. Computer Android. Selected.
Back करेंगे ऐसे,
Manage storage. Blind mobile knowledge. Tech. Tech V X. Chats. Larger than five. Forwarded many time. Review. four point seven G B, three point seven G B. Used. Free. WhatsApp media. Apps and other I. Manage. four point seven G B, three point seven.
ठीक है, four point seven G B जो है डिलीट हुआ।
Larger than five. Chats. Tech. Tech. Blind mobile. Tech.
इसी तरह से जो है आपको यहाँ पर सारे ग्रुप दिखाई देते,
Tech. Blind. Tech assistant for blind. two hundred.
सारा जो डेटा आप यहाँ से डिलीट कर सकते हो।
WhatsApp. Tech. Selected. Tech assist. two hundred. Sort. Size. Heading. Not checked. Select. One item selected.
Select all करेंगे और
Start recording. WhatsApp.
Delete पे क्लिक कर देंगे,
Delete item. Cancel. Delete.
है ना। तो वन By one आप सारे सारे groups,
WhatsApp. Delete. Deleting items on top. Start recording on bottom.
जो भी ग्रुप्स आपके काम के नहीं है, मतलब काम के तो सारे ही ग्रुप्स है, लेकिन जिन ग्रुप्स का डेटा आपके काम का नहीं है वो वन बाय वन देख के आप अपने यहाँ से जो है डिलीट कर सकते हो और अपने स्टोरेज को फ्री कर सकते हो। मतलब लगभग जो है पंद्रह से बीस मिनट लगे थे मुझे ये सारा जो है सॉर्ट करने में, है ना। आप लोग क्या करते हो, डायरेक्टली जो है फोल्डर डिलीट कर देते हो, लेकिन ऐसा नहीं करना है आपको। वन बाय वन यहाँ पर आके जो है आपको जिस ग्रुप की चैट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है आप उसको डिलीट कर सकते हो, तो वो जो चैट्स है आप यहाँ से डिलीट करके जो है सारा का सारा जो स्टोरेज आपका खाली कर सकते हो।
WhatsApp. Navigate up.
मतलब यार दस जी बी एक अकेला WhatsApp ले रहा था मेरा, तो आप लोग अपना चेक कीजिए कि WhatsApp आपका कितना मतलब स्टोरेज ले रहा है और जो है कितनी मतलब जो है स्टोरेज जो है आपकी जा रही है।
Start recording. Six minutes. Stop recording.
तो ये चीज़ आपको आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है, है ना। अब हम WhatsApp की दो अपडेट्स देखेंगे जो रिसेंटली हमें मिली है, तो वो अपडेट्स भी आपको दिखाते हैं।
Manage sto- storage and data.
Back करेंगे ऐसे,
Settings. Store.
WhatsApp. More options.
अब हम किसी ग्रुप में चलेंगे,
Status. Tech assistant for blind three.
Tech assistant for blind three वाले ग्रुप में आ गए हम यहाँ पर।
WhatsApp. Vikas Sharma. Voice message. one minute. forty. Plus ninety-one. Play.
ये हमारे प्यारे से एडमिन विकास शर्मा जी है शायद, विकास शर्मा दो है, अभी हमारे एडमिन ही है या फिर कोई और है, देख लेते हैं। इनका वॉइस नोट हम लोग प्ले करेंगे, है ना, और वॉइस नोट प्ले करने के बाद हम लोग ग्रुप से बाहर जाएंगे, है ना। तो वॉइस नोट प्ले करते हैं इनका, देखते हैं विकास जी है या है या नहीं।
Play. Pause.
Setting से बात करूँ सर, जब भी आप रिकॉर्डिंग करें ना तो इस इतनी क्लियर होनी चाहिए कि कम से कम सुनने वालों को समझ में आ
ये विकास जी ही है, है ना। अब हम बैक करेंगे,
System U I.
जाए। अब आपके पीछे इतना बड़ा
Back.
बैक करेंगे ऐसे,
जहाज़ चल रहा है, तीन बार चार बार आपका मैसेज मैंने सुना, लेकिन फिर भी Clear कौन सा device आपने बोला वो मुझे समझ में नहीं आया।
WhatsApp. Tech assistant for blind three. Yesterday. Vikas. one forty-three. Pin chat.
तो यहाँ पर हमने ग्रुप से बाहर आ गए।
आपको ऊपर आंसर भी दिया गया,
ये देखिए
Status. Tech assistant.
उस आंसर को सुन के शायद आप
Tech. Calls. four.
Call,
Samsung use कर रहे हो।
Status. Selected.
फिर भी
अगर आप सैमसंग Use कर रहे हो,
Chats. one
जो है हमारा वॉइस नोट प्ले
ऐसा
hundred thirty.
हो रहा है।
नहीं है कि आप साउंड थीम को
Close.
टॉप राइट Corner में हमें क्लोज का बटन मिला, मतलब जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो हमारे एडमिन जो है किसी ना किसी को वार्निंग देते हुए ही नज़र आते हैं।
WhatsApp.
<laughs> काफ़ी स्ट्रिक्ट है वैसे हमारे ग्रुप के एडमिन सारे, तो ये भी फिलहाल शायद किसी को वार्निंग ही दे रहे थे। तो अब आपका वॉइस नोट जो होगा वो होगा यहाँ पर ऑटो, मतलब ग्रुप के बाहर आने में, यानी कि पॉपअप प्ले होगा। यानी कि अगर आप किसी ग्रुप में वॉइस नोट सुन रहे हो और वॉइस नोट सुनते सुनते अगर आप बाहर आ जाते हो ग्रुप के भी, तो वो वॉइस नोट बंद नहीं होगा, वो वहीं पर वॉइस नोट जो है आपको पॉपअप में प्ले होगा, है ना। पहले क्या होता था, जब हम ग्रुप में वॉइस नोट सुनते थे तो वो वॉइस नोट जो है बंद हो जाता था बाहर आने पर, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। आपका जो वॉइस नोट है वो वॉइस नोट कंटिन्यूसली प्ले होता रहेगा। आप ग्रुप में बाहर आ जाओ, दूसरे ग्रुप में घुस जाओ, मतलब जहाँ जाना है आपको वहाँ चले जाओ, वो वॉइस नोट जो है प्ले होता रहेगा। फिर से एक बार आपको दिखाता हूँ ऑप्शन कहाँ कहाँ आएंगे।
Tech assistant for blind two. Yesterday. Tech assistant.
वापस थ्री वाले ग्रुप में चलेंगे
WhatsApp. Plus ninety-one. Play. Plus ninety. Vikas Sharma. Plus play.
और फिर से इनका मैसेज प्ले करेंगे।
कस्टमाइज नहीं कर सकते हो इसको
Play. Pause.
Group के बाहर चलते हैं,
नोटिफिकेशन को
Back. Vikas Sharma. Emoji. One. Play. Pause.
Notification को हो
ग्रुप के बाहर।
System U I.
सकती है, लेकिन आ, आपके फ़ोन में
Back. WhatsApp. Tech assistant for blind
अब हम
उस फॉर्मेट की
three.
ग्रुप के बाहर आ गए, है ना। ग्रुप के बाहर आने के बाद यहाँ पर आपको बटन्स मिलते हैं, देखिए Close button मिलेगा।
Close. thirty-two percent. Disabled.
Thirty two percent जो है यहाँ पर मैसेज प्ले हो चुका है, Play button यहाँ पर हमें मिल रहा है,
Play. Vikas Sharma. Vikas Sharma Tech Assistant. Play. Vikas Sharma. Vikas Sharma Tech Assistant for Blind three.
है ना। विकास शर्मा जी है और ये tech assistant for blind three का ये मैसेज प्ले हो रहा है। यहीं से आपको Play button भी मिल जाता है और क्लोज बटन भी मिल जाता है, है ना।
Play. Third. Close.
तो हम इसको प्ले करके दिखाते हैं आपको।
Third. Play.
देखिए प्ले,
Pause.
Format की
Play.
Pause हो गया। अब यहाँ पर हम देखिए ग्रुप से बाहर है,
Tech assistant. Tech assistant. Tech assistant. Tech tech assistant.
है ना।
More close.
यहीं पर टॉप राइट कॉर्नर में आपको सारे बटन्स मिल जाते हैं, तो क्लोज करेंगे इसे। तो ये तो थी एक Update.
WhatsApp.
अब दूसरी अपडेट जो हमें मिली है वो देखिए यहाँ पर।
Tech assistant for blind. Yes.
इसके लिए हमें tech assistant for blind two में जाना पड़ेगा।
Tech, tech assistant for blind two. Yes.
To में आ गए हम यहाँ पर।
WhatsApp. Message.
Go to most recent.
अब यहाँ पर देखिए ये एक मैसेज
Navigate up. Forwarded.
नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में
Forwarded.
ये एक मैसेज जो है जो फॉरवर्डेड है, है ना, ये फॉरवर्डेड मैसेज है,
Forward. Forwarded.
है ना, फॉरवर्डेड बोला तो ये फॉरवर्डेड मैसेज है, टेक्स्ट है ये, देखते हैं आपको सुना देते हैं,
Forward to. Forwarded.
नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप।
है ना। तो ये फॉरवर्डेड टेक्स्ट है, है ना। अब फॉरवर्डेड मैसेजेस क्या होते थे, अगर कोई मैसेजेस वो फॉरवर्ड हो रहा है तो अगर फॉरवर्डेड टेक्स्ट है तो वो अब जो है ना आ, मतलब आ, आप अगर कहीं भी शेयर करते हो तो ये जो है एक ही ग्रुप में शेयर होगा। पहले ये हो जाता था पांच ग्रुप में जो है शेयर कर सकते थे, लेकिन नॉर्मल जो मैसेज है वो पांच ग्रुप्स में या पांच चैट में जो है सिलेक्ट होगा, है ना, पांच चैट में सिलेक्ट होगा। लेकिन अब ऐसा है कि अगर आप कोई ग्रुप सिलेक्ट करते हो तो वो एक ही सिलेक्ट होगा। देखिए फॉरवर्डेड मैसेज को सिलेक्ट करते हैं और इसके बाद
More options. Forward.
Forward पे क्लिक करेंगे,
WhatsApp. My status. Send. Settings. Recent chat. Tech assistant for blind three. Aaron.
ये एक तो सिलेक्ट हो गया, वापस हम दूसरा,
Tech assistant for blind. Forwarded messages can only be sent to one group chat. On top. Start recording on bottom.
ठीक है।
Learn more.
अब फॉरवर्डेड मैसेज जो है वो सिर्फ एक ही ग्रुप में आएगा, है ना, मतलब आप एक ही ग्रुप में जो है भेज सकते हो। अगर आप कोई चैट सिलेक्ट करते हो तो सिलेक्ट हो जाएगी, लेकिन अगर आप ग्रुप सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पर जो है हम कोई चैट देख लेते हैं,
WhatsApp. Blind Tech Guide. A. Alt. Yasser Narani. Plus Pay Work and Pravin A. Agnello. Mobile. Pravin eight Wade.
Praveen जी को जो है भेजने की कोशिश करते हैं, तो देखिए इनका नाम यहाँ पर सिलेक्ट हो गया है, है ना। तो इस तरह से जो है आप अब जो है फॉरवर्डेड मैसेज जो होते हैं वो अगर फॉरवर्डेड मैसेज है तो वो आप एक समय पर एक ही ग्रुप में जो है भेज पाओगे, है ना। अगर फॉरवर्डेड मैसेज है तो एक समय पर एक ही आप ग्रुप में भेज पाओगे, वरना आप नहीं भेज पाओगे। तो ये Forwarded message का पंगा है।
S ten Launcher. Home screen one. Apps.
तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की दो अपडेट्स और जो है WhatsApp की जो स्टार्टिंग में हमने setting बताई वो पसंद आई होगी, और आप लोग इस वीडियो को ज़रूर सभी के साथ शेयर करेंगे।
Start record. eleven minute. Stop recording.
लाइक तो अब तक आपने कर ही दिया होगा वीडियो को, तो लाइक किए बिना नहीं जाना है, क्योंकि लाइक से वीडियो रिकमेंड होती है। वीडियो को लाइक सभी के साथ करें, सभी के साथ शेयर करें, है ना, मतलब वीडियो में लाइक करें और सभी के साथ वीडियो को शेयर करें। और हाँ, मेरी वॉइस थोड़ी सी ख़राब आ सकती है, तबीयत ठीक नहीं मेरी, इसीलिए तो आप लोग वीडियो को ज़रूर सभी के साथ शेयर कर देना। टेलीग्राम WhatsApp group में अगर आप जुड़ना चाहते हो तो WhatsApp और टेलीग्राम ग्रुप जो है आप लोगों के लिए अबाउट पेज में अवेलेबल है, आप लोग वहाँ पर जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए हैं तो वो भी वहाँ पर जाके जुड़ सकते हैं। मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।